जब भी हम किसी वास्तु को चेक करते हैं तो उसमें हम चार बातों का ध्यान रखते हैं। एक होता है डायरेक्शन, दूसरा होता है एलिमेंट्स, तीसरा होता है एनर्जी और चौथा होता है proportion, that is D E E P, direction, elements, energy and proportion. इसमें से डायरेक्शन और एलिमेंट्स के बारे में हमने पिछले कुछ वीडियोस में बात की थी। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप यहाँ आई बटन पे क्लिक करके मेरे इस पांचभौतिक वास्तु सीरीज़ के पहले वीडियो को आप देख सकते हैं और पहले वीडियो से लेके इस वीडियो तक आप इस सीरीज़ को पूरा देखें ताकि आप ये जो पांचभौतिक वास्तु है इस कंसेप्ट को पूरा का पूरा समझ सके। मैं डॉक्टर अनुपम ढवले आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे इस पांचभौतिक वास्तु सीरीज़ में। आज का जो हमारा विषय है वो है वास्तु की ऊर्जा, वास्तु की एनर्जी के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब भी हम किसी वास्तु को चेक करते हैं तो ऊर्जा का क्या महत्व है, ऊर्जा के जो पैरामीटर्स है वो कौन-कौन से पैरामीटर्स हम एक वास्तु में देखते हैं और एक वास्तु की जो ऊर्जा है वो आ, कैसे तैयार होती है, किन बातों के ऊपर एक वास्तु की जो ऊर्जा है वो निर्भर करती है। तो इस वीडियो को पूरा का पूरा ज़रूर देखें और साथ ही मैं आपके साथ एक टिप भी शेयर करने वाला हूँ कि आप अपने घर की ऊर्जा को खुद कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका जो घर है उसकी ऊर्जा आपके लिए कंफर्टेबल है या नहीं है। कम से कम एटलीस्ट आपका जो घर है वो आपके रहने लायक है या नहीं ऊर्जा के हिसाब से, उसे कैसे चेक किया जाए ये भी मैं आपके साथ इस वीडियो में चेक करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा का पूरा ज़रूर देखें। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। जब भी हम किसी घर या वास्तु की ऊर्जा को देखते हैं तो वहाँ हमने ऊर्जा के दो पैरामीटर्स को ध्यान से देखना ज़रूरी होता है। एक होता है क्वांटिटेटिव ऊर्जा, मतलब ऊर्जा का प्रमाण कैसा है, क्या उस घर में रहने वाले लोगों के लिए वहाँ की ऊर्जा पर्याप्त है या नहीं है। और दूसरा जो हमने देखना है वो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस क्या है वहाँ का। जैसे कि ऊर्जा तो ठीक अमाउंट में वहाँ अवेलेबल है लेकिन उसकी क्वालिटी कैसी है, क्या वो अच्छी क्वालिटी की एनर्जी है, क्या वहाँ की जो एनर्जी है वो पुअर क्वालिटी की है, वहाँ का सर्कुलेशन कैसा है। इन बातों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो हम जो वहाँ के लोग हैं वो उनको एक प्रॉपर सॉल्यूशन वास्तु में प्रोवाइड कर सकते हैं, एनर्जी लेवल पे हम एक अच्छा सॉल्यूशन उन लोगों को दे सकते हैं। अब जैसे क्वांटिटेटिव एनर्जी को अगर आपको समझना है तो जैसे आप यहाँ समझ सकते हैं कि ये जो बल्ब यहाँ लगाया हुआ है ये आग्नेय कोण है, तो मैंने आग्नेय कोण में एक येलो कलर का बल्ब लगा दिया है। अब येलो कलर का जो बल्ब है उसकी एनर्जी इसके सराउंडिंग में जितनी है तो ये होगी उसकी क्वांटिटी की यहाँ क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। और यहाँ अगर किसी के इसमें कोई दोष है या अगर हम यहाँ के जैसे कि आग्नेय कोण के लिए अगर हम इस बल्ब को यूज़ कर रहे हैं तो आग्नेय कोण में ही इसका प्रकाश जाएगा ऐसा तो नहीं है ना। इसका प्रकाश पूरे रूम में फैल सकता है, इसका प्रकाश पूर्व दिशा की ओर भी जाएगा, इसका प्रकाश वायव्य दिशा की तरफ भी जाएगा, लेकिन उसकी जो क्वांटिटी है, उसका जो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो ये जनरेट कर रहा है वो आग्नेय कोण में सबसे ज़्यादा जनरेट कर रहा है। तो ये जो बन गया है, ये बन गया हमारा क्वांटिटेटिव एनालिसिस कि क्वांटिटी कैसी है। यहाँ इसकी क्वांटिटी ज़्यादा है और दूसरी दिशा में जब ये प्रकाश जाएगा तो उसकी क्वांटिटी कम रहेगी, उसकी इंटेंसिटी कम रहेगी। तो यह, इस कंसेप्ट से हम लोग समझ सकते हैं कि ऊर्जा क्वांटिटेटिवली कैसी है। दूसरा होता है कि क्वालिटेटिव एनर्जी कैसी है, कि उस ऊर्जा की जो क्वालिटी है वो कैसी है। एक एग्जाम्पल आपको देता हूँ, जैसे कि ये जो बन गया, ये जो है हमारा रेड जेस्पर है, जिसे हम चक्रा हीलिंग में यूज़ करते हैं, और दूसरा जो है ये है हमारा मूंगा। अगर क्वालिटेटिवली देखा, क्वांटिटेटिवली अगर देखा जाए तो क्वांटिटी वाइज इन दोनों की एनर्जी जो है लगभग एक जैसी है, बिकॉज इन दोनों में जो है साइज डिफरेंस है। मूंगा बहुत छोटा सा है, ये जो रेड जेस्पर है काफ़ी बड़ा है, लेकिन क्वालिटी वाइज अगर देखा जाए तो मूंगा जो है, कोरल जो है, इसकी एनर्जी क्वांटि क्वालिटेटिवली क्वालिटी वाइज काफ़ी ज़्यादा हाई मानी जाती है। इसकी जो एनर्जी है क्वालिटी वाइज थोड़ी सी पुअर मानी जाती है। इसलिए हम लोग जब भी रेड जेस्पर यूज़ करते हैं तो कंपैरेटिव टू द कोरल हम इसका बहुत बड़ा पीस हमें लेना पड़ता है। तो ये हो गया हमारा क्वालिटेटिव एनालिसिस ऑफ एनर्जी। तो इस तरह से हम लोग क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव एनर्जी को किसी भी वास्तु में पहले चेक करते हैं। दूसरा बात आती है कि घर की जो ऊर्जा है वो किन कारणों के ऊपर निर्भर करती है। तो एक चार पांच मोटे मोटे से कारण होते हैं जिसके ऊपर एक घर की जो ऊर्जा है वो निर्भर करती है। सबसे पहले उस घर में जो होती है वो होती है भूमि की ऊर्जा। भूमि की ऊर्जा मतलब जिस भूमि के ऊपर वो जो घर है वो बना हुआ है, क्या उस भूमि के अंदर कोई ऐसी कोई चीज़ें हैं जो उस भूमि के अंदर है जिसके कारण उस सराउंडिंग में जो है निगेटिव एनर्जी जनरेट हो रही है। जैसे मैं पिछली बार एक वास्तु विजिट के लिए गया था तो उस घर के नीचे जो है बहुत साल पहले उस एरिया में शमशान हुआ करता था, कब्रिस्तान हुआ करता था। तो मैंने उन्हें पूछा, मुझे वहाँ की एनर्जी बहुत निगेटिव लगी। जब मैंने उसे पेंडुलम से चेक किया तो मैंने पूछा कि यहाँ किसी की बहुत ज़्यादा लोगों की डेथ तो नहीं हुई है पहले। तो फिर उनके जो घर के जो बुज़ुर्ग थे उन्होंने मुझे बताया कि नहीं सर, इसमें जो है इस एरिया में बहुत साल पहले यहाँ कब्रिस्तान हुआ करता था। तो उन्होंने ये भी बोला कि जब भी उस घर का जो फाउंडेशन बन रहा था तो उसके अंदर से कुछ कंकाल भी बाहर निकले थे। तो ऐसा भी कई बार होता है कि उस घर की जो भूमि है उसके नीचे कुछ ऐसी चीज़ें दबी हुई होती है जिसके कारण उस घर की जो एनर्जी है वो अफेक्ट होती है। आजकल जियोपैथिक स्ट्रेस भी बहुत सारे लोग चेक करते हैं, बट वो एक अलग कंसेप्ट है, उसके बारे में हम फिर कभी इसी सीरीज़ में बात करेंगे।
तो इस तरह से जो है एक भूमि की ऊर्जा है जो उस घर के ऊपर अफेक्ट करती है। दूसरा होता है कि उस घर की जो स्ट्रक्चरल एनर्जी है, मतलब उस घर को किस तरह से बनाया गया है, उस घर का शेप कैसा है, क्या उस घर की जो दीवारें हैं एक दूसरे को समांतर है, क्या उस घर की जो दीवारें हैं बहुत आड़ी टेढ़ी है। बिकॉज क्या होता है कि जो सराउंडिंग एनर्जी है, फॉर एग्जांपल आप देखिए कि जैसे कि ये लाइट है, ये इस तरफ आ रहा है। अब अगर इस लाइट के सामने फॉर एग्जांपल मैं ऐसे कोई ग्लास को पकड़ लेता हूँ, ये प्लास्टिक है बट मान लीजिए कि मैं ऐसे किसी ग्लास को पकड़ता हूँ, तो यहाँ से जो एनर्जी आती है वो इसको पास ऑन कर रही है, लेकिन पास ऑन करते समय ये जो भी मटेरियल मैं यूज़ करूँगा उस हिसाब से इधर से आने वाली एनर्जी और इधर की एनर्जी, ये दो एनर्जीज में हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। जैसे कि जो लाइट है यहाँ से इधर आते समय थोड़ा सा मुड़ जाता है। अब अगर मान लीजिए कि इसको मैं इस तरह से टेढ़ा कर दूँ तो यहाँ का पूरा जो एनर्जी है वो ऐसे कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा इस तरह से। ऐसा कर दूँ तो इसकी जो एनर्जी है चारों ओर फैल जाएगी, इसकी जो रोशनी है ऐसे चारों ओर रिफ्लेक्ट रिफ्रैक्ट होके फैल जाएगी। इसी तरह से आप अपने घर को समझ सकते हैं कि आपका जो घर है वो उसका कंस्ट्रक्शन किस तरह से किया गया है, उसकी अगर दीवारें सही है, सही अनुपात में उसको बनाया गया है, तो बाहर की जो ऊर्जा है, सराउंडिंग की जो ऊर्जा है, एक्चुअली हम लोग ऊर्जा से घेरे हुए हैं, हमारे चारों ओर जो ऊर्जाएं आ रही है, ग्रहों की ऊर्जाएं आ रही है, सूरज रोज उगता है, चंद्र रोज उगता है, उसके चारों ओर जो उसका आभा मंडल है उसकी ऊर्जाएं जो आती है, तो ये सारी प्रकार की ऊर्जाएं हमारे चारों ओर से आ रही है। और हमारा जो घर है, हमारा एक एनक्लोज्ड स्ट्रक्चर है, वो उस ऊर्जा को अपने हिसाब से अंदर ले रहा है। तो हमें ये देखना होता है कि उसकी जो दीवारी है क्या वो प्रॉपर अनुपात में बनी हुई है, प्रॉपर उसका जो प्रपोर्शन है वो सही है या नहीं है। तो उसका जो कंस्ट्रक्शनल जो ऊर्जा है वो उस घर में होती है। उसके बाद होती है कि उस घर में जो लोग रहते हैं वो कैसे हैं, घर के लोगों के विचार कैसे हैं। कई बार जब हम किसी वास्तु को चेक करने जाते हैं तो कभी-कभी उस घर में हमें कोई दोष मिलता नहीं है कभी-कभी, लेकिन फिर भी उस घर में कुछ चीज़ें जो है वो निगेटिव हो रही होती है। तो ऐसे में उस घर के लोगों की एनर्जीज भी हमें कई बार चेक करनी होती है। उसके बाद उस घर के अंदर जो भी चीज़ें रखी हुई है, हर चीज़ अपनी ऊर्जा को जनरेट करती है, हर चीज़ अपनी ऊर्जा को बाहर इमिट कर रही है। कई बार हमें आदत होती है कि कोई आ, किसी चीज़ को हमें गिफ्ट कर देता है, उसे हम हमारे घर में लेके आते हैं। कहीं भी कोई चीज़ हमें पसंद आ जाती है उसे हम घर में ले आते हैं। तो ये सारी जो आदतें हैं, ये थोड़ा सा मैं सभी से कहता हूँ कि हमने इन सब बातों के ऊपर थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। घर में कोई भी चीज़ जब आपके घर में आती है तो आपने एक बार ज़रूर देखना चाहिए कि उसकी ऊर्जा पॉजिटिव है या निगेटिव है। हम लोग जो एक शॉर्ट वास्तु कोर्स सिखाते हैं, शॉर्ट एक पेंडुलम कोर्स जो हम लोग सिखाते हैं, उसमें हम सभी को सिखाते हैं कि पेंडुलम की मदद से कैसे आप घर में कोई भी नई चीज़ लाते हैं उसको देख के लाना चाहिए। अगर आप भी उसे सीखना चाहते हो तो आप मुझे संपर्क भी कर सकते हैं।
तो इस तरह से आप छोटी छोटी चीज़ें सीख कर एक सिंपल सा पेंडुलम डाउजिंग सीख के, पेंडुलम के कुछ कार्ड्स वगैरह होते हैं, जैसे कि कार्ड्स उसमें दिए जाते हैं, उस कोर्स में एक पेंडुलम सबको दिया जाता है और इस कोर्स को करके आप खुद अपनी एनर्जीज़ को चेक कर सकते हैं, खुद अपने घर की ऊर्जाओं को चेक कर सकते हैं। आपके घर में जो भी वस्तुएं हैं, आपके घर में जो भी चीज़ें आपने ला के रखी हुई है, उनकी ऊर्जाओं को आप इसमें चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है घर की ओवरऑल ऊर्जा बनती है, उस भूमि की ऊर्जा, उसके बाद उसकी कंस्ट्रक्शनल वास्तु, उस घर में जो चीज़ें रखी हुई उसकी ऊर्जा, घर में रहने वाले लोगों की ऊर्जा, और इनका जो एक कंबाइन इफेक्ट है, इनका जो कंबाइन सम है, वो इस घर की ऊर्जा को नियंत्रित करता है, उस घर की ऊर्जा को ये बनाता है। मैंने देखा है कि ऊर्जा के मामले में बहुत ज़्यादा लूटा जाता है लोगों को, बहुत महंगी महंगी चीज़ें घर में लगाने के लिए दी जाती है, बहुत सारे महंगे महंगे क्रिस्टल्स लोगों को दिए जाते हैं, क्रिस्टल ट्रीज़ दिए जाते हैं, कभी उनको ऐसे बड़े बड़े वो रॉड्स, फिर अष्ट धातु के कुछ यंत्र वगैरह ऐसे, मतलब इतनी लूट मची हुई है ऊर्जा के नाम पे। लेकिन आपकी घर की जो ऊर्जा है बहुत सिंपल सिंपल तरीक़ों से आप कंट्रोल कर सकते हैं। घर में कोई मंत्र प्रार्थना लगाने से भी जो आपकी ऊर्जा है घर की मेंटेन रहती है। घर में रोज़ाना अग्निहोत्र करने से घर की ऊर्जा पॉजिटिव बन जाती है। घर में जो चीज़ें रखी उनको अगर सही जगह पे रखा जाए, जैसे फॉर एग्जांपल जो हेवी चीज़ें हैं आपकी घर की, उसको अगर आप अपने घर के नैऋत्य कोण की ओर, साउथ वेस्ट की तरफ अगर आप शिफ्ट कर देते हैं, नॉर्थ ईस्ट को अगर आप खुला कर देते हैं, नॉर्थ ईस्ट जो है उसको जितना आप खुला रखेंगे, जो भी हेवी चीज़ें उसे साउथ वेस्ट में अगर आप रखते हैं, तो ये सिंपल सिंपल छोटे छोटे चेंजेस आपके घर में जो है ऊर्जा की क्वांटिटी को क्वांटिटी को क्वालिटी को जो है बढ़ा देते हैं। इवन घर में कोई छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं उसको लगाने से भी आपकी घर की ऊर्जा है चेंज हो सकती है। तो इसीलिए कभी भी अगर कोई आपको ये बता देता है कि आपके घर की एनर्जी निगेटिव है, उसके लिए बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा आपको खर्चा करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन को आपको चेंज करने की ज़रूरत है, तो एक बार आप आ, किसी एक्सपर्ट का सलाह ज़रूर लें कि क्या ये सब करना ज़रूरी है, या क्या फिर कोई छोटी छोटी चीज़ें करके छोटा छोटा आपके घर के जो सामान है उसको मूव करके, या फिर कहीं बहुत ही ज़रूरत है कोई क्रिस्टल लगा के, कोई पिरामिड लगा के छोटा सा घर की ऊर्जा को क्या आप बदल सकते हैं, तो आप जो है बहुत ज़्यादा खर्चे करने से बच सकते हैं। साथ ही अगर आप अपने घर की एनर्जी को चेक करना चाहते हैं कि क्या आपके घर की एनर्जी उतनी सही है कि भाई आप वहाँ रह सकते हैं, तो मैं आपके साथ एक टिप शेयर करता हूँ। ये टिप बहुत सिंपल सा है कि आपको क्या करना है, इसमें पानी को यूज़ करना है। आ, किसी भी जगह का, किसी भी एक पॉजिटिव जगह का, किसी मंदिर में से, किसी सराय में से, या किसी ऐसी जो नदी है जो उत्तर दिशा की तरफ बह रही है, या फिर ऐसी आ, कोई कुआं है जिसका पानी सब लोग पीने के लिए लेके जाते हैं। स्पेशली प्रिफर करें कि किसी आ, मंदिर में कोई कुआं बना हुआ है, हैंडपम्प बना हुआ है, आ, कोई मंदिर में कोई बोरवेल है उसका पानी लेके आइए, या फिर ऐसे नदी का पानी लाइए जो उत्तर दिशा की तरफ बह रही है। तो उसका पानी आपको कम से कम एक दो से तीन लीटर की क्वांटिटी में आपको पानी को अपने घर में लाना है। आप उसे बॉटल में भर के ला सकते हैं। फिर आपने क्या करना है कि आपके घर में जो स्टील के ग्लास होते हैं उसमें वो पानी को भर भर के आपने हर एक रूम के सेंटर में उसको रखना है। जैसे एक रूम है उसके सेंटर में आपको उस पानी को रख देना होता है, या फिर आप एक किसी बड़े बर्तन में उसको घर के ब्रह्मस्थान में भी रख सकते हैं अगर आप पूरे घर की एनर्जी को इकट्ठा चेक करना चाहते हैं तो। अगर आप सेपरेटली रूम की एनर्जीज को चेक करना चाहते हैं या फिर सब सेपरेट एनर्जी का सम अगर निकालना चाहते हैं तो किसी आप एक एक रूम में भी इसको रख सकते हैं, जैसा भी आपको कंफर्टेबल हो। मैं जनरली प्रीफर करता हूँ कि सभी रूम में एक एक ग्लास भर के रख दिए जाए और आपको जो पानी है अराउंड 24 आवर्स के लिए उस घर में रखना होता है। ठीक है, 24 आवर्स इज़ इनफ टाइम कि जब वो जो पानी है सराउंडिंग एनर्जी को एब्सॉर्ब करता है। उसके बाद आपने क्या करना है कि वो जो पानी है अगर आपने सेपरेट हर एक रूम में रखा है तो उसको एक जगह पे इकट्ठा कर लीजिए, या फिर अगर आपने ब्रह्मस्थान में एक बड़े बर्तन में रखा हुआ है तो उसको लेके जाइए और इस पानी को जो है अपने गाय को देना है पीने के लिए। आपके घर में जब भी कोई गाय आती है उसके सामने उस पानी को रख देना है और चेक करना है कि वो गाय उसको पीती है या नहीं पीती है। गाय जो है एनर्जी के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। मान लीजिए वो गाय अगर उस पानी को पी लेती है तो आपके घर की एनर्जी उतनी पॉजिटिव है कि आप उस घर में रह सकते हैं। पर अगर वो उस पानी को नहीं पीती है, मुंह मोड़ के अगर चली जाती है, क्रॉस चेक करने के लिए आप इसे चाहे तो एक आधी बार और रिपीट करके देख सकते हैं, पर सेकंड टाइम भी अगर ऐसा हो रहा है कि गाय उस पानी को नहीं पी रही है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किसी वास्तु एक्सपर्ट की सलाह अपने घर में ज़रूर ले, बिकॉज़ इसका मतलब है कि उस घर की एनर्जी इतनी निगेटिव है कि वो इंसानों के रहने के लायक ही नहीं है। तो मेरे आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अपने घर की एनर्जी को इस तरह से एक बार ज़रूर चेक करें और नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपके घर की एनर्जी आपको कैसी लगी। अगर आप वास्तु के विषय में कोई किसी भी प्रकार की सलाह चाहते हैं, किसी भी प्रकार की मदद चाहते हैं तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा जो नंबर है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के आखिरी में दिया हुआ है, तो आप मुझे किसी भी प्रकार की वास्तु सहायता के लिए मैसेज कर सकते हैं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ, अपने परिजनों के साथ शेयर ज़रूर करें और इस सीरीज़ को पूरा देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.